नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका फिर से स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Indian economy rameshsingh series चल रहा था, चैप्टर 19 का पार्ट 3 वीडियो है ये। पार्ट 3 में हम climate finance, green climate fund, global environment facility, INDCs क्या होता है, INDCs के इंप्लीमेंटेशन चैलेंजेस क्या क्या है, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 24, COP 25, इनमें क्या क्या इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए गए थे ये डिस्कस किए थे। एंड साथ साथ में हमने ग्रीन फाइनेंसिंग क्या होता है वो भी डिस्कस किया था। तो आज इस वीडियो हम शुरू करेंगे Climate Financing से। Climate Financing होता है क्या दोस्तों? Climate Financing का मतलब यह होता है दोस्तों, क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए या फिर ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को कट डाउन करने के लिए जो पैसों की जरूरत है, वो पैसे जब फिनांस करेगा ना कोई, तो उसको Climate Financing बोलते हैं। देखिए मैं आपको समझाता हूं। डेवलप कंट्रीज ने क्या किया, पहले से अपना पूरा प्रोडक्शन किया, नए नए प्रोडक्ट्स बनाए, दूसरे जगह में बेचे, नए नए गाड़ियां बनाए, दूसरे जगह में बेचे और पैसे कमाया, है कि नहीं। तो अभी वो डेवलप बन गया। अब डेवलप ऐसे थोड़ी बना, उनके प्रोडक्ट्स को दूसरे जगह में बेच के तो उन्होंने पैसे कमाया, है कि नहीं। आप जितने भी डेवलप कंट्रीज का एग्जाम्पल ले लीजिए, चाहे वो जितने भी यूरोपियन कंट्रीज है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, सारे का हाल यही है। अब उन्होंने लास्ट कुछ डिकेड्स में इतना प्रोडक्शन करके, इतना गाड़ियां चला के, इतना सारा ग्रीन हाउस गैसेस एमिट किया, और अब पेरिस एग्रीमेंट साइन करके ये बोल रहा है कि डेवलपिंग कंट्रीज को अभी अपना green house gas emissions cut down करना पड़ेगा। ये लॉजिकल है क्या? नहीं है। और एक बात यह है दोस्तों, जितने भी डेवलपिंग कंट्रीज अभी है ना, वो मैक्सिमम कॉलोनाइज थे, मतलब कॉलोनियल पावर्स के अंडर थे। अब कॉलोनियल पावर्स जितने भी थे वो लास्ट डिकेड्स में इतना सारा प्रोडक्शन हमारे देश से भी करवाया, है कि नहीं। जब उनके अंडर हम थे तो उन्होंने पूरा प्रोडक्शन करवाया हम ही से, तो उनको पैसे मिल गया, हमें कुछ नहीं मिला। अब हम जब इंडिपेंडेंट हो गया, मैक्सिमम कंट्रीज जो अभी जो इंडिपेंडेंट बन गए, अपना अपना प्रोडक्शन करके थोड़ा बहुत पैसे कमाने लग रहा है, आप बोल रहे हैं ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को आप कट डाउन करो। मतलब उन्होंने जो गलती किया था उसका जो इंपैक्ट है वो हमारे ऊपर आ गया और हमें अभी चुकाना पड़ रहा है। ये गलत है ना। तो देखिए, तो पेरिस एग्रीमेंट में ये भी बोला कि डेवलप कंट्रीज डेवलपिंग कंट्रीज को पैसे प्रोवाइड करेंगे, बेसिकली Climate Financing करेंगे। मतलब देखिए, अगर प्रोडक्शन नहीं रुके, मतलब प्रोडक्शन तो रोकना नहीं है, कोई भी डेवलपिंग कंट्रीज को अपना प्रोडक्शन रोकने के लिए नहीं बोल रहा है, पर जो ग्रीन हाउस गैस एमिशंस हो रहा है उसको कट डाउन करना पड़ेगा। अगर इस तरह की प्रोडक्शन करना है तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की जरूरत है। अब वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी फ्री में तो नहीं आएगा, है कि नहीं। अब देखिए, अब हमारे देश में BS6 वाला गाड़ी आ रहा है, भारत स्टेज 6। अब भारत स्टेज आप 2 3 4 से कंपेयर करोगे, 6 में जो एमिशन है वो कम है। अब आपको पता है आजकल जो गाड़ी आ रहा है उसकी जो प्राइस है वो ज्यादा है, है कि नहीं। वो इसलिए इंजन में कुछ चेंजेस लाया है ताकि जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन से या फिर जो पर्टिकुलेट मैटर्स है वो सब कम निकलता है इसमें से। तो इस तरह की टेक्नोलॉजी लेके आने के लिए पैसे चाहिए दोस्तों। तो अभी ये इन पैसे जो है मतलब नए नए टेक्नोलॉजी अपनाने यूज करने के लिए पैसे चाहिए। तो ये जो फिनेंसिंग, इसको Climate Finance बोलते हैं। देखिए, complexity arises in the case of financing for addressing adaptation and mitigation of GHG emissions. अब ये Climate Finance भी एक छोटी चीज नहीं है, उसमें कई सारे कॉम्प्लेक्सिटी है, मैं आपको बताता हूं। देखिए, provision of finance is embedded in the convention and has also been mentioned in the Paris agreement. ये मैंने आपको कह दिया कि पेरिस एग्रीमेंट में एक क्लियर लिखा है कि डेवलप कंट्रीज को पैसे तो देना ही पड़ेगा। मैंने वो 100 बिलियन वाली बात की थी पिछले वीडियोस में, आपको शायद याद होगा। आप देखिए, the Paris Agreement mandates that transparent and consistent information on support provided and mobilized through public interventions for developing country parties be provided by developed countries. जो जो सपोर्ट है, फिनेंसिंग है, वो सब डेवलप कंट्रीज करेगा। डेवलपिंग कंट्री के पास इतने पैसे कहाँ हैं? एक तो हमें ग्रीन हाउस गैस एमिट करने नहीं दे रहे हो आप लोग, ये ग्लोबल वार्मिंग के चक्कर में। अगर हम प्रोडक्शन नहीं करेंगे तो हम डेवलप कैसे होंगे? तो देखिए इधर, tracking of climate finance is equally important. Lack of a clear definition of climate finance has led to controversies. आप देखिए, Climate Finance के बारे में तो मैंने बता दिया, मैंने आपको पिछले एक वीडियो में ये भी बताया था, ये जो Climate Finance है ना, मतलब कौन से फिनेंसिंग को आप Climate Finance बोलेंगे, इसका कोई क्लियर डेफिनेशन नहीं है। मतलब मान लीजिए यूएसए कोई अफ्रीकन कंट्री को पैसे दे रहा है, अब वो पैसे किस चीज के लिए, ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को कट डाउन करने के लिए दे रहे हैं क्या, या फिर और कुछ चीज के लिए दे रहे हैं क्या? तो Climate Finance मतलब होता क्या है, ये कोई क्लियर आइडिया नहीं है किसी को। However, it is silent on the definition of climate finance, while the question of what counts as climate finance would be decided at a later stage by standing committee. अब ये डिसाइड करना पड़ेगा Climate Finance क्या होता है। मतलब अगर कोई डेवलप कंट्री डेवलपिंग कंट्री को पैसे दे रहा है, वो Climate Finance के लिए दे रहा है या फिर वो जो पैसे दे रहा है वो Climate Finance है क्या, वो डिसाइड करने के लिए एक standing committee on finance under UNFCCC बनाया था। It is important that it should highlight certain basic elements like, अब ये जो स्टैंडिंग कमिटी कुछ बेसिक एलिमेंट्स के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करेंगे, जैसे सोर्सेस ऑफ फंडिंग क्या है, टर्म्स ऑफ फंडिंग क्या है, पर्पस ऑफ फंडिंग क्या है, in addition to resources being committed disburse new. मतलब जो फंडिंग आ रहा है इसका सोर्स क्या है, इसकी टर्म्स क्या है, इसकी पर्पस क्या है। देखिए कई सारे कंट्रीज कई डेवलपिंग कंट्रीज को वैसे फिनेंस करते हैं। जैसे आप चाइना का ही एग्जाम्पल ले लीजिए, चाइना दुनिया भर में पैसे दे रहा है, अपना डेप्ट ट्रैप में सबको फंसा रहा है। अब बाद में ये बोलेगा पेरिस एग्रीमेंट में जो बोला था कि एक कंट्री दूसरे कंट्री को पैसे देना है, Climate Finance करना है, चाइना बोलेगा हमने तो पैसे दे रखा है, पर हम ये भी तो बोल सकते हैं ना, आप तो पैसे दिए और कुछ काम के लिए, आपके पैसों से ऐसा काम हुआ जिससे ग्लोबल वार्मिंग और बढ़ गया, आप मुझे यह बताइए आपने क्लाइमेट फाइनेंसिंग के लिए क्या दिया, ये तो क्लियर करना पड़ेगा ना। While defining climate finance, it is also important to define what cannot be counted towards climate finance. देखिए Climate Finance का जब आप एक डेफिनेशन बनाओगे ना, उसमें क्लियरली ये बताना पड़ेगा कि कौन सा फाइनेंसिंग Climate Finance नहीं है। आप किसी को भी कुछ भी दे दो और बोलोगे मैंने पैसे दिया था भाई, उसको आप Climate Finance में काउंट कर लो, ये नहीं हो सकता, ये बोला जा रहा है। Aid money meant for development purpose should not be counted as climate finance. अगर आप किसी कंट्री को एड मनी दे रहे हो, मान लीजिए कई कंट्रीज में कोई अर्थक्वेक हो गया, कोई नेचुरल डिजास्टर हो गया, तो हम एड देते हैं ना, जैसे अंडर डेवलप कंट्रीज है उनको हम एड देते हैं। इंडिया भी कई सारे कंट्रीज को ऐसे पैसे देते हैं। अब इंडिया भी बोला हमने क्लाइमेट फाइनेंसिंग किया है, कौन सा क्लाइमेट फाइनेंसिंग किया है यार? आपने एड दिया है कोई डेवलपमेंट पर्पस के लिए। जैसे इंडिया ने अफगानिस्तान में कई सारे पैसे इन्वेस्ट कर रखा है, करीब 18 बिलियन इन्वेस्ट कर रखा है। अब इंडिया बोलोगे कि हमने ऑलरेडी पैसे दिया है और पैसे नहीं देंगे, तो जो पेरिस एग्रीमेंट में जो लिखा है ना उसके हिसाब से क्लाइमेट फाइनेंसिंग का एक क्लियर डेफिनेशन होनी चाहिए, ये बता रहा है, ठीक है। With reference to funds provided for multiple purposes, only the share provided solely for climate change. आप जब फाइनेंसिंग कर रहे हो वो जो पैसे ओनली क्लाइमेट चेंज के लिए ही इस्तेमाल करना है, वैसे फाइनेंस को आप Climate Finance बोलोगे, समझ गए। System should be in place to check for double counting और treatment of ODA as climate finance. मतलब एक सिस्टम चाहिए प्रॉपरली चेक करने के लिए कौन सा फाइनेंसिंग Climate Finance है, कौन सा नहीं है। There is an even greater gap in tracking adaptation finance and segregating in from development funds as a whole. As a result, very often the entire amount allocated to a project is erroneously treated as adaptation finance. यही होता है, मैंने आपको बोला था ना, मतलब कभी-कभी क्या हो जाता है कि कुछ पैसे कोई कंट्री दूसरे कंट्री को देता है। अब क्या होता है, कभी-कभी एरनसली गलती से यह बोला जाता है कि ये क्लाइमेट फाइनेंसिंग किया था करके। तो any climate finance tracking exercise needs to carefully account for this problem. तो बेसिकली ये बोला ये जा रहा है प्रॉपर ट्रैकिंग चाहिए, प्रॉपर मॉनिटरिंग चाहिए, एक ट्रांसपेरेंसी चाहिए कि क्लाइमेट फाइनेंसिंग कौन सा है कौन सा नहीं। अब आ रहा है दोस्तों Green Climate Fund. ये क्या होता है दोस्तों? ये जो Green Climate Fund है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट है, काफी एग्जामिनेशन में पूछा भी है इसके बारे में। देखिए actually it was set up by 194 countries who are parties to United Nations Framework Convention on Climate Change. Basically UNFCCC ने ही ये Green Climate Fund सेटअप किया था 2010 में। It aims to deliver equal amounts of funding to mitigation and adaptation. ठीक है, तो क्लाइमेट चेंज को मिटिगेट करने के लिए, अडेप्ट करने के लिए UNFCCC ने 2010 में एक फंड बनाया जिसका नाम है Green Climate Fund. It is a global fund created to support the efforts of developing countries to respond to the challenge of climate change. देखिए ये फंड जो है बेसिकली डेवलपिंग कंट्रीज के लिए, इसका रीजन मैंने आपको बता दिया ना, डेवलपिंग कंट्रीज को क्यों पैसे चाहिए, टेक्नोलॉजी के लिए। ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को अगर कट डाउन करना आप चाहते हो तो नया टेक्नोलॉजी की जरूरत है भाई, वो टेक्नोलॉजी के लिए पैसे तो चाहिए, तो वही फंड है ये Green Climate Fund जो है, राइट।
It seeks to promote a paradigm shift to low emission and climate resilient development, taking into account the needs of nations that are particularly vulnerable to climate change impacts. ठीक है, बेसिकली डेवलपिंग कंट्री का नीड्स क्या क्या है ये क्लाइमेट गोल को अचीव करने, करने के लिए, तो यही इसका फोकस है ये जो Green Climate Fund का। अब देखिए, it has been given an important role in serving the agreement and supporting the goal of Paris Climate Agreement 2015 by keeping climate change well below 2 degree Celsius. आप देखिए पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट का जो गोल है 2 डिग्री सेल्सियस के अंदर जो टेम्परेचर राइज है उसको रोकना है। 2 डिग्री मतलब 1.5 डिग्री प्रेफरेबली है, 2 डिग्री भी चलेगा। यह है पेरिस एग्रीमेंट में। अगर आपको एक क्लाइमेट गोल को अचीव करना है, इस तरह के एक फंड की सख्त जरूरत है। ये फंड लॉन्च हुआ था 2014 में with a pledge of US dollar 10.3 billion from both public and private sectors in form of grants, loans, equity और गारंटी। तो अलग अलग फॉर्म से ये पैसे आता है, पब्लिक सेक्टर से भी, प्राइवेट सेक्टर से भी, ठीक है। अब देखिए, highest contribution was pledged by USA. इसके लिए सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन कौन किया, तो सबसे डेवलप्ड कंट्री आप बोल सकते हो यूएसए, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने 3 बिलियन यूएस डॉलर, फिर जापान ने 1.5 billion, United Kingdom 1.2 billion, France 1.03 billion, Germany 1.0 billion, while small amounts came from some developing nations also. ठीक है, ऐसा नहीं डेवलप कंट्रीज ही दिया, कुछ डेवलपिंग कंट्रीज भी दिया है जिनके पास थोड़ा बहुत पैसे हैं, जो ये चाहता है क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए हम भी इसमें शामिल होना चाहता है, तो वो लोग भी कुछ कुछ पैसे दिए। उसका अमाउंट इधर नहीं लिखा है। बेसिकली आप देख सकते हो जितने भी डेवलप कंट्रीज है वो सारे अच्छे अच्छे अमाउंट फिनेंस किया है Green Climate Fund के लिए। आप समझ गए ना Green Climate Fund मतलब क्या होता है। मैंने आपको जो पहले बोला ना क्लाइमेट फाइनेंसिंग के बारे में, वो क्लाइमेट फाइनेंसिंग करने के लिए जो फंड बना रहा है वो है Green Climate Fund. In 2019 GCF board approved US 5.2 billion dollar to support the implementation of triple one climate change adaptation and mitigation projects and programs in 99 developing countries. ठीक है, तो 2019 में जीसीएफ बोर्ड ने यूएस डॉलर 5.2 बिलियन अप्रूव किया ये climate change adaptation mitigation projects and programs को इंप्लीमेंट करने के लिए। Basically GCF first replenishment process so far witnessed 28 countries pledging resources to replenish the fund for an amount of US 9.7 billion. तो बेसिकली ये पूरा डाटा दिया हुआ है, कितने कंट्रीज ने कितना ऑफर किया, कितना दिया, कितना काम हुआ, ये सब। In recent climate talks, the issue of targeting emissions to limit temperature rise by 1.5 to 2 degrees Celsius above pre-industrial level was intensely debated. However, climate finance could not be resolved as desired. इसका मतलब है रिसेंटली जितना क्लाइमेट टॉक्स हुआ है, जैसे कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज वगैरह है, और भी कई सारे कॉन्फ्रेंस हुआ है जो क्लाइमेट चेंज के बारे में डिस्कस करते हैं। वैसे देखिए दोस्तों, आजकल जितने भी इंटरनेशनल ग्रुपिंग्स या मीटिंग्स होता है ना, इसमें सबसे प्रायोरिटी एजेंडा होता है क्लाइमेट चेंज। रिसेंटली जो जी सेवन ग्रुपिंग का भी मीटिंग हुआ था, उसमें भी एक एजेंडा था क्लाइमेट चेंज के बारे में, ठीक है। तो सारे क्लाइमेट टॉक्स में ये जो पेरिस एग्रीमेंट का जो मेन ऑब्जेक्टिव है 1.5 टू 2 डिग्री सेल्सियस वाला, इसके ऊपर डिस्कशन तो होता है, डिबेट्स होता है। However climate finance could not be resolve as desired. Climate finance जितना होना चाहिए, एडिक्वेट कितना होना चाहिए, उसके बारे में कोई ठीक से डिसीजन अभी तक ले नहीं पाया है, यह बताया जा रहा है।
अगला है Global Environment Facility. अब ये ये कुछ अलग है दोस्तों। This is a facility which was established on the eve of 1992 Rio Earth Summit. देखिए ये पेरिस एग्रीमेंट से काफी पहले ही बना था Global Environment Facility करके। ये भी बेसिकली एक Climate Finance आप बोल सकते हो। देखिए ये किसके लिए बनाया था? Mainly for the developing countries to tackle Earth's most pressing environmental problems. जितने भी एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स हैं क्लाइमेट से रिलेटेड आप बोल सकते हो, इसको टैकल करने के लिए डेवलपिंग कंट्रीज को फंडिंग देने के लिए एक Global Environment Facility करके एक फंड बनाया था। Both developed and developing countries are donors. इसमें केवल डेवलप कंट्रीज नहीं है, डेवलपिंग कंट्रीज भी डोनर्स हैं। वैसे मैंने आपको पिछले स्लाइड में ये बताया था जो जीसीएफ है उसमें भी डेवलपिंग कंट्रीज भी अपना जितना हो सकता है उतना फंडिंग तो दे रहा है। पर देखिए इसमें क्लियरली लिखा है both developed and developing countries are donors, like 13 in number to the GEF. Its fund is replenished after every 4 year. हर 4 साल में फंड को रेप्लेनिश करते हैं। लेटेस्ट रेप्लेनिशमेंट जब हुआ था it was pledged with a fund of US 4.5 billion dollars for the period of 2019 to 2023. ठीक है, देखिए today it has become an international partnership of 183 countries, international institution, civil society organisations and the private sector that addresses global environment issues. तो केवल गवर्नमेंट्स नहीं दे रहा है, इसमें सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन है, प्राइवेट सेक्टर्स है, ये सब इसमें फंडिंग करते हैं। इसमें 183 कंट्रीज अभी मेंबर्स हैं। By March 2019, the fund had provided over 17.9 billion US dollars in grants and mobilized an additional 93.2 billion in co-financing for more than 4,500 projects in 170 countries. देखिए ये जो Global Environment Facility जो बनाया है, मतलब इन्होंने जो फंड इकट्ठा किया है ये 170 कंट्रीज में कम से कम 4,500 प्रोजेक्ट्स इंप्लीमेंट करने में काम आया। तो आप ये Global Environment Facility एंड ये जो Green Climate Fund है, ये दोनों में फर्क समझिएगा, ठीक है। तो बेसिकली आप यही समझ लीजिए, ये जो Global Environment Facility है या फिर ये जो Green Climate Fund है, ये सब ऐसा फंड्स हैं जो क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए बनाया है। अलग अलग कंट्रीज मिलकर एक फंड बनाया है, इसे फंडिंग करेंगे ऐसे प्रोजेक्ट्स को जो क्लाइमेट चेंज को टैकल कर सकते हैं, ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को कट डाउन कर सकता है। तो इस तरह की फंडिंग है, Green Climate Fund हो गया या फिर ये जो Global Environment Facility हो गया, ये सारे। तो दोस्तों अभी के लिए वीडियो इधर फिनिश कर रहा हूं। अगले वीडियो में हम आईएनडीसीज क्या है, इसकी इंप्लीमेंटेशन चैलेंजेस क्या है, ये डिस्कस करेंगे। So thank you for watching, bye bye, have a nice day.